Hi everyone and welcome to this video. तो आज इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी चीज़ मैं आपसे कहना चाहता हूं कि psychology के एग्जाम के लिए टेंशन मत लो। यूस्ट्रेस थोड़ा बहुत होगा, होना भी चाहिए, ज़रूरी है, दैट्स फाइन, बट टेंशन या चिंता लेने की चिंता करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। क्यों? क्योंकि अगर आपने ये वीडियोस को देख लिया है, ये ट्वेल्थ वाली प्लेलिस्ट में से वन टू थ्री अगर आपने चैप्टर्स की वीडियो देख ली है, NCERT से फर्स्ट सेकंड थर्ड चैप्टर अपना रीड कर लिया है और ये कुछ क्वेश्चंस की आपने प्रैक्टिस कर ली है, क्वेश्चंस भी चैनल पर हमने प्रोवाइड करवाए हैं, आपको पता होगा। ये रही तीनों वीडियोस और इनका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो अगर आपने इनकी प्रैक्टिस अब कर ली और ये सारी चीज़ें आप कर चुके हैं, अब ये वीडियो भी आप देखने वाले हैं जिसमें कि तीनों चैप्टर आपके रिवाइज हो जाएंगे, तो बस अब चिंता करने की जरूरत नहीं है, आराम से पेपर आप क्लियर कर लेंगे। Do not worry and believe in yourself. That's all from my side. Now you may continue with your video.
So now let's continue with our chapter 1, Variations in Psychological Attributes. तो हमारा सबसे पहला टॉपिक है इंडिविजुअल डिफरेंसेस। तो इंडिविजुअल डिफरेंसेस सिर्फ इतनी सी बात कहता है कि हर इंडिविजुअल एक दूसरे से अलग-अलग होता है। अब किन बेसिस पर अलग-अलग होता है? हमारे फिजिकल या फिर साइकोलॉजिकल कैरेक्टरिस्टिक्स के बेसिस पर हम एक दूसरे से अलग-अलग होते हैं। इतनी सी बात कहता है इंडिविजुअल डिफरेंसेस। तो यहाँ पर की टर्म क्या हुई? हमारे कैरेक्टरिस्टिक्स। अब इस वीडियो में जब भी मैं बोलूं की टर्म्स, तो वो की टर्म्स का मतलब है कि वो टर्म्स आपके आंसर में होना जरूरी है, तभी नंबर अच्छे मिलेंगे। तो इंडिविजुअल डिफरेंस में हमारी की टर्म होगी हमारे कैरेक्टरिस्टिक्स। उसके बाद सिचुएशनिज्म। सिचुएशनिज्म हमें कहता है हमारे बिहेवियर पर हमारी सिचुएशंस का इम्पैक्ट होता है, हम अपनी सिचुएशंस के हिसाब से ही एक्ट करते हैं। ये सब बातें हमें बताता है सिचुएशनिज्म। उसके बाद असेसमेंट। असेसमेंट सबसे पहला स्टेप होता है किसी भी साइकोलॉजिकल इंक्वायरी का। ये हमेशा स्टैंडर्डाइज होता है और ऑब्जेक्टिव होता है। स्टैंडर्डाइज का मतलब कि ये पर्टिकुलर कुछ नॉर्म्स फॉलो करता है, स्टैंडर्ड्स सेट हैं इसके पहले से, और ऑब्जेक्टिव मतलब कि ये सबके लिए सेम रहता है। उसके बाद ये दो तरह का हो सकता है, या तो ये फॉर्मल हो सकता है या ये इनफॉर्मल हो सकता है। उसके बाद असेसमेंट के मेथड्स, यानी कि हम किन किन तरह से, किन किन चीज़ों की हेल्प से हम किसी का असेसमेंट कर सकते हैं। तो सबसे पहला होता है साइकोलॉजिकल टेस्टिंग। हम किसी को जान सकते हैं उनके ऊपर साइकोलॉजिकल टेस्ट करके, क्योंकि साइकोलॉजिकल टेस्ट होते हैं साइंटिफिक। साइंटिफिक यहाँ पर की टर्म है। उसके बाद इंटरव्यू। इंटरव्यू हम किसी का ले सकते हैं उसके बारे में जानने के लिए। Interview one on one basis पे भी हो सकता है और ये ग्रुप में भी हो सकता है। बट इंटरव्यू का मतलब कि हम किसी को जान रहे हैं उसके बारे में उसके साथ क्वेश्चनिंग करके। उसके बाद केस स्टडी। केस स्टडी का मतलब होता है इन डेप्थ स्टडी। हम किसी के बारे में इन डेप्थ स्टडी कर सकते हैं, या तो वो पर्सन हो सकता है या वो कोई इवेंट भी हो सकता है। तो ये होती है केस स्टडी। देन हम किसी को ऑब्जर्व करके भी सीख सकते हैं। ऑब्जर्वेशन पार्टिसिपेंट भी हो सकती है या फिर नॉन पार्टिसिपेंट भी हो सकती है।
ऑब्जर्वेशन नेचुरल सेटिंग में भी हो सकती है या फिर ये किसी कंट्रोल्ड एनवायरनमेंट में भी हो सकती है। Then the last method is self report. हम किसी के बारे में जान सकते हैं उससे उसकी सेल्फ रिपोर्ट भरवाकर। सेल्फ रिपोर्ट मतलब कि वो खुद अपने बारे में बताए कि मैं ऐसा हूँ, मैं ऐसा हूँ। देन दूसरा टॉपिक है डोमेन्स ऑफ साइकोलॉजिकल एट्रीब्यूट्स, यानी कि कितने तरह के साइकोलॉजिकल एट्रीब्यूट्स होते हैं। ये बेसिकली वो सारी चीज़ें हैं जो हम इन असेसमेंट के थ्रू जानते हैं। तो हम क्या-क्या पता लगा सकते हैं असेसमेंट करके किसी के बारे में, कौन-कौन से साइकोलॉजिकल एट्रीब्यूट्स होते हैं हमारे अंदर। उनमें सबसे पहला है हमारी इंटेलिजेंस। इंटेलिजेंस एक ह्यूमन की ऐसी एबिलिटी है जो उसे कोई भी काम करने के लिए ज़रूरी होती है। हम अपनी इंटेलिजेंस की वजह से ही अपनी डे टू डे एक्टिविटीज़ को अच्छे से कर पाते हैं। उसके बाद एप्टीट्यूड। एप्टीट्यूड का मतलब होता है हमारा पोटेंशियल, हमारी कैपेसिटी, हमारी कैपेबिलिटी कि हम क्या चीज़ कितने अच्छे से कर सकते हैं। उसके बाद हमारी Personality. Personality में की टर्म है हमारे एंड्योरिंग कैरेक्टरिस्टिक्स, जो हमारे कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं जो हमें बनाते हैं, जो मैं हूँ, जिनके बेसिस पर मैं आपसे अलग हूँ और आप मुझसे अलग हो, वो मेरी Personality है, मेरे कुछ ऐसे एंड्योरिंग कैरेक्टरिस्टिक्स हैं। उसके बाद इंटरेस्ट्स। इंटरेस्ट का मतलब होता है हमारी प्रेफरेंसेस, हमारी क्या-क्या प्रेफरेंसेस होती हैं, मुझे ये पसंद है, ये नहीं पसंद, वो सब चीज़ें इंटरेस्ट में आती हैं। देन हमारी वैल्यूज़। वैल्यूज़ के अंदर की टर्म है हमारी एंड्योरिंग बिलीफ्स, जो हमारे एंड्योरिंग बिलीफ्स होते हैं, जो हमारे कुछ चीज़ें हम मॉरल्स कहते हैं, एथिक्स कहते हैं, वो सब चीज़ें आती हैं वैल्यूज़ के अंदर। उसके बाद इंटेलिजेंस का टॉपिक हमें डिटेल में समझना था, तो इंटेलिजेंस के टॉपिक में आपको तीन मेन चीज़ें याद रखनी है। एक तो मतलब जो आपकी बेसिक डेफिनेशन आप याद रखेंगे इंटेलिजेंस की, उसके अलावा तीन मेन डेफिनेशंस आपको याद रखनी है। सबसे पहली जो ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी की डेफिनेशन थी, दूसरी एल्फ्रेड बिने की और तीसरी वेचलर की डेफिनेशन। उसके बाद हमें इंटेलिजेंस की बहुत सारी थ्योरीज समझनी थी, तो उन थ्योरीज को मेनली दो ब्रॉड कैटेगरीज के अंदर बांटा गया था। सबसे पहली कैटेगरी है हमारी साइकोमेट्रिक अप्रोच। ये अप्रोच फोकस करती है इंटेलिजेंस के स्ट्रक्चर पर, और जो दूसरी अप्रोच है हमारी इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग अप्रोच, ये फोकस करती है इंटेलिजेंस के फंक्शन पर कि इंटेलिजेंस कैसे वर्क करती है। तो सबसे पहले हम साइकोमेट्रिक अप्रोच समझते हैं। साइकोमेट्रिक अप्रोच के अंदर ये पांच थ्योरीज हैं जिन्हें हमें याद रखना है। सबसे पहली थ्योरी है यूनिफैक्टर थ्योरी या फिर वन फैक्टर थ्योरी। ये दी थी एल्फ्रेड बिने ने, और इसके अंदर उन्होंने ये माना था कि हमारे अंदर एक सिमिलर सेट ऑफ एबिलिटीज होती हैं जिनको यूज करके हम अपनी हर प्रॉब्लम्स को सॉल्व करते हैं। मतलब इंटेलिजेंस एक सिमिलर सेट ऑफ एबिलिटीज तक ही लिमिटेड है, ये बोला था एल्फ्रेड बिने ने अपनी वन फैक्टर थ्योरी के अंदर। उसके बाद दूसरी थ्योरी थी हमारी टू फैक्टर थ्योरी, ये दी थी चार्ल्स स्पीयरमैन ने 1927 में। इसके अंदर उन्होंने दो फैक्टर्स बताए थे कि हमारे अंदर एक जी फैक्टर होता है, यानी कि कुछ जनरल फैक्टर्स होते हैं और कुछ स्पेसिफिक फैक्टर्स होते हैं।
जनरल फैक्टर्स वो फैक्टर्स होते हैं जो कि हर किसी के अंदर होते हैं, जो बेसिक होते हैं, कॉमन टू ऑल होते हैं। और एस फैक्टर के अंदर आती हैं कुछ स्पेशल चीज़ें जो कि हर किसी में नहीं होती। फॉर एग्जांपल कोई सिंगर होता है, कोई अच्छा नहीं गा सकता, ये सब चीज़ें आती हैं एस फैक्टर के अंदर। उसके बाद तीसरी थ्योरी है theories of primary mental abilities. इस थ्योरी के अंदर बेसिकली हमें सात एबिलिटीज बताई गई थी और ये सात एबिलिटीज को मैंने शॉर्ट में यहाँ पर लिखा है V N S P W M I. V से वर्बल, एन से न्यूमेरिकल, एस से स्पेशियल, पी से परसेप्चुअल, डब्ल्यू से वर्ड फ्लुएंसी, एम से मेमोरी और आई से inductive reasoning. Then fourth theory है हायरार्किकल मॉडल ऑफ इंटेलिजेंस। इसके अंदर हमें दो लेवल बताए थे इंटेलिजेंस के। सबसे पहला लेवल है हमारा एसोसिएटिव लर्निंग और दूसरा लेवल है कॉग्निटिव कॉम्पिटेंसी। एसोसिएटिव लर्निंग के अंदर मतलब लेवल वन में हम इंफॉर्मेशन को सिर्फ एसोसिएट करते हैं, रोट मेमोराइजेशन करते हैं। लेवल टू में हम इंफॉर्मेशन को अच्छे से रिमेंबर करते हैं, उसके मीनिंग को समझते हैं और इलेबोरेटिव तरह से हम इंफॉर्मेशन को समझते हैं, बहुत डिटेल में। मतलब जब हम इंफॉर्मेशन को समझते हैं वो लेवल टू पर होता है कॉग्निटिव कॉम्पिटेंसी में। इसमें हमारा इफेक्टिव होता है आउटपुट और लेवल वन में हम सिर्फ रोट मेमोराइज करते हैं, अच्छे से हम इंफॉर्मेशन को याद नहीं करते। उसके बाद साइकोमेट्रिक अप्रोच की लास्ट थ्योरी है स्ट्रक्चर ऑफ इंटेलेक्ट मॉडल। इसके अंदर हमें बेसिकली तीन तरह के डायमेंशंस बताई गई थी हमारी इंटेलिजेंस की, कि हमारे अंदर एक तो कंटेंट्स होते हैं, दूसरा ऑपरेशन और तीसरा प्रोडक्ट्स। इनकी हमें वैल्यू बताई गई थी। कंटेंट्स पांच तरह के हो सकते हैं, ऑपरेशन छह तरह के हो सकते हैं और प्रोडक्ट भी हमारे छह तरह के हो सकते हैं। कंटेंट का मतलब आप समझ सकते हैं कि जो जो इन्फॉर्मेशन हमारे अंदर जाती है, तो हमारे बेसिक फाइव सेंस ऑर्गन होते हैं, उन्हीं से हम इस चीज़ को याद रख सकते हैं कि हम पांच तरह का कंटेंट समझ सकते हैं, चाहे वो विजुअल हो, चाहे वो स्मेल हो, चाहे वो टेस्ट हो एटसेट्रा। और उस कंटेंट पर हम ऑपरेशन छह तरह से कर सकते हैं। और उन ऑपरेशन करने के बाद जो हमने अपने माइंड के अंदर ऑपरेशन किया उस इंफॉर्मेशन का, उसके बाद जो प्रोडक्ट निकल के आएगा वो प्रोडक्ट छह तरह से निकल सकता है। तो ये नंबर था फाइव सिक्स एंड सिक्स और इनको अगर हम मल्टीप्लाई करेंगे तो इसका आंसर आएगा 180। तो हमारे बॉडी के अंदर बेसिकली 180 सेल्स होते हैं और हम 180 तरह से किसी भी इंफॉर्मेशन को प्रोसेस कर सकते हैं। उसके बाद इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग अप्रोच के अंदर ये तीन थ्योरीज हैं। सबसे पहले है थ्योरी ऑफ मल्टीपल इंटेलिजेंस, दूसरी ट्रायआर्किक थ्योरी और तीसरी पास मॉडल ऑफ इंटेलिजेंस। तो थ्योरी ऑफ मल्टीपल इंटेलिजेंस के अंदर हमें ये आठ तरह की इंटेलिजेंस बताई गई हैं। अगर हमारे अंदर इन आठों में से कोई भी एक इंटेलिजेंस हो तो हम अपने आप को इंटेलिजेंट मानेंगे। उसके बाद triarchic theory of intelligence. Triarchic theory में हमें इसके नाम से ही समझ आ रहा है ट्रायआर्किक यानी कि तीन। तो इसके अंदर तीन तरह की इंटेलिजेंस हमें बताई गई है, कॉम्पोनेंशियल, एक्सपीरियंशियल और कॉन्टेक्चुअल। कॉम्पोनेंशियल का मतलब होता है ऐसी इंटेलिजेंस जो कि हमारे स्कूल लेवल तक काम आती है, बेसिकली हमारे अकेडमिक्स में ऐसी इंटेलिजेंस हमारे काम आती है। इसमें जैसे हम अच्छे से प्रॉब्लम कोई सॉल्व कर पा रहे हैं या नहीं, किसी क्वेश्चन को अच्छे से सॉल्व कर पा रहे हैं या नहीं।
ऐसी चीज़ें, ऐसी इंटेलिजेंस आती है हमारी कॉम्पोनेंशियल इंटेलिजेंस में, इसको एनालिटिकल इंटेलिजेंस भी कहा जाता है। दूसरी तरह की इंटेलिजेंस होती है हमारी experiential intelligence. Experiential intelligence basically deal करती है कि किस तरह से हम अपने पास्ट एक्सपीरियंसेस को यूज़ कर सकते हैं अपनी नई प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए। उसके बाद contextual intelligence. Contextual intelligence basically deal करती है हमारी डे टू डे दिक्कतों के साथ कि हम कैसे अपनी डे टू डे लाइफ की प्रॉब्लम से डील कर सकते हैं, कितना इफेक्टिवली हम डील कर सकते हैं। जितना ज़्यादा हम इफेक्टिवली अपनी डे टू डे प्रॉब्लम्स को या अपनी स्ट्रीट स्मार्टनेस लगाकर, बेसिक नॉलेज लगाकर चीज़ों को सॉल्व कर सकेंगे, उतनी ज़्यादा ही हमारी कॉन्टेक्चुअल इंटेलिजेंस मानी जाएगी। कॉन्टेक्चुअल इंटेलिजेंस को दूसरा नाम कहा भी जाता है स्ट्रीट स्मार्टनेस। उसके बाद आता है PAS model of intelligence. PAS model को हम इसके वर्ड से ही याद रख सकते हैं। पी स्टैंड्स फॉर प्लानिंग, कि हम सबसे पहले प्लान करते हैं अपने माइंड में कोई भी चीज़ करने से पहले। Then A stands for arousal, हमारी बॉडी अराउज होती है किसी भी इंफॉर्मेशन के लिए। जो भी हमारे पास इंफॉर्मेशन आ रही है हम पहले उसको अटेंड करेंगे, अटेंशन अपनी देंगे उस चीज़ के ऊपर। उसके बाद हम ये डिसाइड करेंगे कि क्या हमारे माइंड में साइमल्टेनियस प्रोसेसिंग चलेगी या फिर सक्सेसिव प्रोसेसिंग चलेगी। साइमल्टेनियस का मतलब कि हम किसी इंफॉर्मेशन को बहुत सारी चीज़ें अपने माइंड में उसके साथ लिंक करके उसे समझ रहे हैं, एक साथ ही हम बहुत कुछ अपने माइंड में कर रहे हैं। और सक्सेसिव का मतलब होता है कि हम एक एक करके किसी इंफॉर्मेशन को प्रोसेस कर रहे हैं। साइमल्टेनियस में एग्जाम्पल आपने याद रखना है, जब आप कोई भी प्रॉब्लम सॉल्व कर रहे होते हो उस टाइम पे आपके माइंड में साइमल्टेनियस प्रोसेसिंग चल रही होती है, बहुत सारी चीज़ें चल रही होती हैं। और सक्सेसिव प्रोसेसिंग में जब आप कोई सीरियल वाइज किसी चीज़ को याद रख रहे हो, फॉर एग्जाम्पल 1 2 3 4 ऐसे। देन उसके बाद नेक्स्ट टॉपिक है हमारा नेचर वर्सेस नर्चर। ये बहुत डिबेटेबल सा टॉपिक है, इसके ऊपर आज भी बहस चलती है कि क्या हमारी इंटेलिजेंस हमारे नेचर पर डिपेंड करती है, नेचर मतलब हमारा जेनेटिक, हमारे कैसे हैं, हमारे जीन्स कैसे हैं, हमारी हेरिडिटी कैसी है, या फिर हमारे नर्चर पर डिपेंड करती है। नर्चर मतलब कि हमारा एनवायरनमेंट कैसा है। तो इस पर डिबेट अभी भी चल रही है, बट एक स्टडी ने ये प्रूफ किया था कि दोनों ही मिलकर हमारी इंटेलिजेंस को अफेक्ट करते हैं। इन शॉर्ट, नेचर यानी कि हमारे जीन्स एक रेंज सेट कर सकते हैं कि इस पर्सन की इंटेलिजेंस इतने से इतने के बीच में ही हो सकती है। अब इतने में से ये इंटेलिजेंस ये कम की तरफ को जाएगी या फिर ज़्यादा की तरफ को जाएगी, ये डिपेंड करता है हमारे नर्चर के ऊपर कि हमें एनवायरनमेंट कैसा मिला है। उसके बाद assessment of intelligence. Assessment of intelligence में बेसिकली हमें समझना है कि हम इंटेलिजेंस को एक्सेस कैसे कर सकते हैं। तो इसके लिए विलियम स्टर्न ने हमें एक फॉर्मूला दिया था जिसको उन्होंने नाम दिया I Q, intelligence quotient. Intelligence quotient को निकालने का फॉर्मूला होता है एम ए यानी कि हमारी मेंटल एज और अपॉन हमारी क्रोनोलॉजिकल एज इनटू हंड्रेड। उसके बाद नॉर्मल कर्व का टॉपिक था हमारे पास। तो नॉर्मल कर्व को बेल शेप कर्व भी कहा जाता है। ये हमें बेसिकली हमारी टोटल पॉपुलेशन का एक एवरेज आईक्यू बताता है। उसके बाद इंटेलेक्चुअल डेफिशिएंसी। इंटेलेक्चुअल डेफिशिएंसी के टॉपिक के अंदर आपको ये तीन मेन चीज़ें याद रखनी ज़रूरी हैं। सबसे पहले तो जो लोग इंटेलेक्चुअल डेफिशिएंट होते हैं उनके अंदर ये तीन चीज़ें मेन होती हैं। सबसे पहली significantly sub average intellectual functioning, उनकी intellectual functioning average intellectual functioning से भी लो हो जाती है। दूसरा डेफिसिट इन एडेप्टिव बिहेवियर, यानी कि उनका एडेप्टिव बिहेवियर डेफिसिट होता है, वो नए एनवायरनमेंट में अडेप्ट नहीं कर पाते। तीसरा डेवलपमेंटल पीरियड के टाइम पर ही वो चालू हो जाता है। डेवलपमेंटल पीरियड मतलब हमारी डेवलपमेंट की जो एज होती है, मेनली चाइल्डहुड। तो ये अगर किसी को डिसऑर्डर हो इंटेलेक्चुअल डिफिशिएंसी का तो वो उनके चाइल्डहुड में ही विजिबल हो जाता है। उसके बाद इंटेलेक्चुअल गिफ्टेडनेस, डेफिशिएंसी से बिल्कुल अपोजिट टर्म होती है गिफ्टेड। तो जो लोग गिफ्टेड होते हैं उनके अंदर ये तीन एच कॉमन होते हैं, इनका I Q one thirty से अबव होता है। तो बेसिकली जब भी ये क्वेश्चन आए इंटेलेक्चुअल गिफ्टेडनेस का तो वहां पर आपको ये तीन एच याद रखने हैं। आप इसे ट्रिपल एच से भी याद रख सकते हैं। ये लोग हाईली कमिटेड होते हैं किसी भी काम को करने के लिए, हाईली क्रिएटिव होते हैं और हाई एबिलिटी होती है इनकी किसी भी काम को करने की। उसके बाद हमने समझना है कि कितने तरह के इंटेलिजेंस टेस्ट हो सकते हैं। तो इन टेस्ट को बेसिकली चार मेन कैटेगराइजेशन में बांटा गया है। सबसे पहले तो ये इंडिविजुअल पर हम कर सकते हैं या फिर हम इसे ग्रुप पर कर सकते हैं। दूसरा, कोई टेस्ट परफॉर्मेंस बेस्ड हो सकता है, कोई वर्बल कोई non verbal. Non verbal test वो होते हैं जिसमें हमें किसी लैंग्वेज की जरूरत नहीं पड़ती, जैसे R S P M. Performance test में अलग अलग तरह के टेस्ट हो सकते हैं जिसमें आपको परफॉर्मेंस की नीड होती है, कुछ करके दिखाना होता है, वहां पर लिखित कुछ नहीं होता। उसके बाद या तो कोई टेस्ट पावर टेस्ट हो सकते हैं या फिर स्पीड टेस्ट हो सकते हैं। पावर टेस्ट में हमारी सिर्फ स्किल, हमारी सिर्फ एबिलिटीज़ को ही देखा जाता है, हमारे साइकोलॉजिकल एट्रीब्यूट्स को टेस्ट किया जाता है। और स्पीड टेस्ट के अंदर हमारी स्किल्स के साथ साथ हमारी स्पीड को भी टेस्ट किया जाता है। स्पीड टेस्ट के अंदर हमारे पास टाइम लिमिट होती है और पावर टेस्ट में हमारे पास कोई टाइम लिमिट नहीं होती है, जैसे कि आर एस पी एम। उसके बाद एक टेस्ट होता है कल्चरल फेयर और कोई टेस्ट होते हैं कल्चरली बायस्ड। उसके बाद एक टॉपिक है कल्चर एंड इंटेलिजेंस। तो कल्चर का हमारे इंटेलिजेंस पर क्या फ़र्क पड़ता है, इसके अंदर हमें बेसिकली ये दो टर्म्स याद रखनी है। टेक्नोलॉजिकल इंटेलिजेंस वेस्टर्न कल्चर वाली इंटेलिजेंस को कहा जाता है। तो वेस्टर्न पर्सपेक्टिव ऑफ इंटेलिजेंस में वो लोग ज़्यादा फोकस करते हैं स्किल ऑफ अटेंशन पर, अपनी परफॉर्मेंस पर, स्पीड पर, अचीवमेंट ओरिएंटेशन एक्टिविटीज़ पर। और वहीं अगर हम इंडियन कल्चर की बात करें जो कि इंटेग्रल इंटेलिजेंस में बिलीव रखता है, वहाँ पर ये सब चीज़ें होती हैं इंटेग्रल इंटेलिजेंस के अंदर। उसके बाद एक टॉपिक है हमारे पास इमोशनल इंटेलिजेंस। तो जैसे हमने आईक्यू के बारे में पढ़ा था वैसे ही एक होता है ईक्यू, और ईक्यू एक्चुअली में आईक्यू से ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है हमारी लाइफ में। ईक्यू का मतलब होता है इमोशनल कोशेंट। उसके बाद एक लास्ट टॉपिक है क्रिएटिविटी और इंटेलिजेंस। तो क्रिएटिविटी और इंटेलिजेंस का डायरेक्टली एक दूसरे से कोई खासा लिंक नहीं है। मतलब ऐसा नहीं है कि जो पर्सन इंटेलिजेंट होगा वो क्रिएटिव भी ज़्यादा होगा ही होगा और वाइस वर्सा।
बट फिर भी ये माना जाता है कि इनके बीच में एक पॉजिटिव रिलेशन है, मतलब ये चांसेस हैं कि जो पर्सन ज़्यादा इंटेलिजेंट है वो क्रिएटिव भी होगा ही, और जो पर्सन क्रिएटिव है वो तो ऑफकोर्स है कि उसके अंदर कोई ना कोई इंटेलिजेंस तो ज़रूर है। ऐसे ही इनके टेस्ट में भी कुछ फ़र्क है। क्रिएटिव टेस्ट इंटेलिजेंस टेस्ट से काफ़ी वे में अलग होता है। क्रिएटिव टेस्ट के अंदर हमारी डाइवर्जेंट थिंकिंग इन्वॉल्व होती है और इंटेलिजेंस टेस्ट के अंदर हमारी कन्वर्जेंट थिंकिंग इन्वॉल्व होती है। तो यही सारे टॉपिक्स थे आपके चैप्टर नंबर वन में। आई होप कि जब आप इस वीडियो को अपने एग्जाम से पहले देखेंगे तो आपको ये बहुत हेल्पफुल लगेगी। Now let's continue with our chapter number 2, self and personality. तो सेल्फ एंड Personality का सबसे पहला टॉपिक है पर्सनल आइडेंटिटी। क्या होती है हमारी पर्सनल आइडेंटिटी? हमारी पर्सनल आइडेंटिटी में वो सारे एट्रीब्यूट्स आते हैं जो हमें बाकियों से अलग बनाते हैं, जैसे कि आपका नाम। आपका नाम आपको बाकियों से अलग बनाता है। इससे बिल्कुल अपोजिट एक कॉन्सेप्ट होता है सोशल आइडेंटिटी। सोशल आइडेंटिटी में ऐसे सारे एट्रीब्यूट्स आते हैं जो हमें बाकियों से लिंक करवाते हैं, रिलेट करवाते हैं। फॉर एग्जाम्पल हमारी कास्ट, जैसे I am Nitin Sharma, my name Nitin, that attribute comes in personal identity, and my surname जो कि मेरी कास्ट है, मेरा Sharma, that will come under social identity. उसके बाद सेल्फ क्या होता है? सेल्फ का मतलब है the totality of an individual's thought, feelings, emotion, conscious experiences with regard to himself herself. यानी कि मेरी खुद के बारे में जो भी मेरे थॉट्स हैं, फीलिंग्स, इमोशंस हैं, वही मेरा सेल्फ है, वही मेरा सेल्फ कॉन्सेप्ट बनाएगा। अब ये सेल्फ एज अ सब्जेक्ट भी हो सकता है और सेल्फ एज ऑब्जेक्ट भी हो सकता है। जब हम कोई काम कर रहे होते हैं, जब हम खुद को एक एक्टर की तरह परसीव करते हैं, उस टाइम पर हम सेल्फ को एज सब्जेक्ट देख रहे होते हैं, जो कुछ कर रहा है, जो कुछ जान रहा है, जो एक एक्टर है, जो एक नोअर है। और सेल्फ एज ऑब्जेक्ट तब होता है जब हम अपने आप को ऐसे कंसीडर करें कि हमारे साथ कुछ हो रहा है, जब हम एक कॉन्सिक्वेंस होते हैं और हम एक नोन होते हैं, हम मतलब हमें जाना जा रहा होता है, हम जान नहीं रहे होते, हमें जाना जा रहा होता है। उसके बाद काइंड्स ऑफ सेल्फ, कितने तरह के हो सकते हैं ये सेल्फ। तो एक होता है हमारा पर्सनल सेल्फ और एक होता है हमारा सोशल सेल्फ। तो मेरे वो सारे ideas, feelings, thought, emotions, experiences जो कि प्राइमरली मेरे खुद से रिलेटेड हैं, जैसे कि मेरी पर्सनल फ्रीडम, मेरी पर्सनल रिस्पॉन्सिबिलिटीज़, वो सब चीज़ें आएंगी मेरे पर्सनल सेल्फ के टॉपिक के अंदर। और जो सारी चीज़ें सोसाइटी के साथ ही एमर्ज होकर डेवलप होती हैं, जैसे कि मेरी कॉपरेशन, मेरी सारे thoughts, feelings, emotions about unity, ये सब चीज़ें आएंगी मेरे सोशल सेल्फ वाले कॉन्सेप्ट के अंदर। उसके बाद कॉग्निटिव और बिहेवियरल एस्पेक्ट्स क्या क्या होते हैं सेल्फ के। तो सबसे पहले इसमें हमने समझना है कि सेल्फ कॉन्सेप्ट क्या होता है। तो सेल्फ कॉन्सेप्ट के अंदर वही सारी बातें हैं जो हमने सेल्फ वाले टॉपिक के अंदर समझी हैं। Totality of individuals thought, conscious experiences, feelings, emotions etcetera.
ये सब चीज़ें ही हमारा खुद का सेल्फ कॉन्सेप्ट बनाती हैं। हम कितना खुद को कैपेबल समझते हैं, क्या हमारी कॉम्पिटेंसीज हैं, क्या हमारे एट्रीब्यूट्स हैं, यही सब चीज़ें हमारा सेल्फ कॉन्सेप्ट होती हैं। उसके बाद सेल्फ एस्टीम क्या होती है? सेल्फ एस्टीम का मतलब हमारी खुद के बारे में खुद की जजमेंट क्या है, हम कितनी खुद की वर्थ समझते हैं, वो हमारी सेल्फ एस्टीम होती है। उसके बाद हमारी सेल्फ एफिकेसी। सेल्फ एफिकेसी एक ऐसा टॉपिक है जो हमें ये बताता है कि हमारी लाइफ का कंट्रोल कितना हम समझते हैं कि हमारे खुद के हाथ में है और कितना हमारे फेट या फिर फॉर्च्यून के हाथ में है। कि आपकी लाइफ आप खुद कंट्रोल करते हैं या फिर वो फॉर्च्यून पर डिपेंड है, फेट पर डिपेंड है, लक पर डिपेंड है। ये कॉन्सेप्ट आता है सेल्फ एफिकेसी के अंदर। उसके बाद सेल्फ रेगुलेशन। रेगुलेशन का मतलब होता है कंट्रोल करना। तो हम कंट्रोल कैसे कर सकते हैं खुद को, उसके लिए हम कुछ टेक्निक्स यूज़ करते हैं और ये सारी वो टेक्निक्स हैं जो भी आपको अपनी स्क्रीन के ऊपर दिख रही हैं, इनको यूज़ करके बेसिकली हम खुद को कंट्रोल करते हैं और इसे कहा जाता है सेल्फ रेगुलेशन। उसके बाद कैसे हमारा कल्चर रिलेट है सेल्फ से। कल्चर हर जगह होता है तो ऑफकोर्स हमारे सेल्फ को भी कल्चर बहुत हद तक इम्पैक्ट डालता है। एक होता है हमारा वेस्टर्न व्यू और एक होता है हमारा Indian view of self. Indian view basically बहुत इंटेग्रल वे में बिलीव रखता है कि हम एक क्लियर डाइकॉटमीज यहाँ पर नहीं होती हैं सेट, क्लियर बाउंड्रीज नहीं होती हमारी, हम अपनी सोसाइटी से अलग नहीं होते हैं, इंटेग्रल सी फीलिंग की बात करता है ये इंडियन व्यू। और वेस्टर्न व्यू में हमारी बिल्कुल क्लियर बाउंड्रीज हैं, हम अपनी सोसाइटी से बहुत अलग होते हैं। और ये जो आपको अपनी स्क्रीन के ऊपर दिख रहा है ये बेसिक फ़र्क है वेस्टर्न व्यू में और इंडियन व्यू में सेल्फ के बारे में। उसके बाद कॉन्सेप्ट ऑफ Personality. Personality क्या होती है? हमारी Personality बेसिकली ये पर्सोना वर्ड से निकलकर ये टर्म आई है Personality, और Personality होती है हमारे कुछ ऐसे एंड्योरिंग करेक्टरिस्टिक्स जो कि रिलेटिवली स्टेबल रहते हैं थ्रू आउट our life, वो होती है हमारी Personality. उसके बाद हमने कुछ अप्रोचेस समझनी है Personality की कि कैसे कैसे Personality को अप्रोच किया गया है, कैसे कैसे हम Personality को समझ सकते हैं। तो सबसे पहली अप्रोच है हमारी टाइप अप्रोच। इसके अंदर ये पांच थ्योरीज आती हैं जिन्हें हमने समझना है। तो सबसे पहली थ्योरी हिपोक्रेट्स की थ्योरी है। इन्होंने ये कहा था कि हमारी बॉडी के अंदर चार तरह के फ्लूइड्स होते हैं, उनके हिसाब से हमारी Personality डिसाइड होती है। मतलब या तो हमारी Personality सैंग्विन होगी यानी कि हम केयर फ्री टाइप के रहेंगे, या फिर हमारी Personality फ्लेगमेटिक होगी यानी कि हम काम और प्राइवेट लाइफ में बिलीव रखने वाले टाइप होंगे, या फिर हमारी Personality मेलनकॉलिक होगी जिसके अंदर इंट्रोवर्ट्स आते हैं ऐसे लोग, और या फिर हमारी क्लोरिक Personality होगी जिसके अंदर मतलब हम शॉर्ट टेम्पर्ड होंगे। इन्हीं चारों में से कोई एक हमारी Personality हो सकती है, ये कहा था हिपोक्रेट्स ने। और इनका बेसिस था हमारी बॉडी के अंदर चल रहे चार फ्लूइड्स या फिर ह्यूमर्स। उसके बाद हमने एक इंडियन थ्योरी समझनी है जो कि आयुर्वेदा की चरक संहिता ने हमें दी है। बेसिकली चरक संहिता ने हमारी Personality को इन दो तरह के ब्रॉड कैटेगरीज में बांटा है। सबसे पहले त्रिगुना। त्रिगुण के अंदर बेसिकली हमारे तीन गुणों की बात करी गई है कि या तो हमारे अंदर सत्वा वाला फैक्टर ज़्यादा हो सकता है, या राजस या तामस। और ऐसे ही एक त्रिदोष इन्होंने हमें बताया कि हमारी सबके अंदर कुछ तीन दोष होते हैं, त्रिदोष होते हैं, जो कि होते हैं वात, पित्त और कफ, जिन्हें इंग्लिश में वाता, पिता और कफा लिखा जाता है। तो इस तरह से बेसिकली चरक संहिता ने इन दो ब्रॉड कैटेगरीज में हमारी पर्सनैलिटी को डिवाइड किया है। उसके बाद एक थ्योरी शेल्डन ने दी। शेल्डन की इस थ्योरी का बेसिस था हमारी बॉडी टाइप और हमारा टेम्परामेंट, यानी कि हमारी बॉडी टाइप के हिसाब से भी हमारी पर्सनैलिटी डिसाइड हो सकती है, ये बोला था शेल्डन ने। अगर हम फैट, राउंड, सॉफ्ट और ज़्यादा आउटस्पोकन, ज़्यादा सोशिएबल टाइप के हैं तो हमारी पर्सनैलिटी होगी एंडोमॉर्फिक। अगर हम बिल्कुल इससे अपोजिट हैं, थिन, लॉन्ग और इंट्रोवर्ट टाइप के हैं, तो हमारी पर्सनैलिटी होगी एक्टोमॉर्फिक। और अगर हम इनके बीच में कहीं आते हैं, हम एडवेंचरस हैं, हमें हमारी बॉडी टाइप जो है वो मस्कुलाइन है बहुत, तो हमारी पर्सनैलिटी होगी मेसोमॉर्फिक। उसके बाद अगली थ्योरी कार्ल जंग की है, जिन्होंने एक्स्ट्रावर्जन और इंट्रावर्जन के बेसिस पर हमारी पर्सनैलिटी को डिवाइड किया है। अगर हम शाय हैं, हम रिजर्व्ड रहते हैं काफ़ी ज़्यादा, तो हमारी पर्सनैलिटी इंट्रोवर्ट्स में आएगी। अगर हम सोशिएबल हैं, आउटगोइंग हैं, तो हमें एक्स्ट्रावर्ट्स माना जाएगा अकॉर्डिंग टू कार्ल जंग। उसके बाद फ्राइडमैन और रोजनमैन ने हमारी पर्सनैलिटी के लिए ये चार तरह के हमें डिवीजन दी हैं, type A personality, type B, type C and type D. जो टाइप ए पर्सनैलिटी के होते हैं वो बेसिकली बहुत ज़्यादा हाईली मोटिवेटेड होते हैं, उन्हें हाइपरटेंशन होने के चांसेस बहुत ज़्यादा रहते हैं, उनको लगता है कि सारी जिम्मेदारी उनके सर पे है पूरी दुनिया की। और टाइप बी पर्सनैलिटी उससे बिल्कुल अपोजिट होती है, बहुत रिलैक्स्ड रहते हैं और बहुत लो मोटिवेटेड से रहते हैं। टाइप सी पर्सनैलिटी में हमें यह बताया गया था कि ये प्रोन टू कैंसर होती है और type D personality prone to depression होती है। प्रोन का मतलब कि लाइकलीहुड उस चीज़ के होने का। तो ये थ्योरी हमें बताई फ्राइडमैन और रोजनमैन ने। तो ये पांच थ्योरीज थी जो हमने पढ़ी टाइप अप्रोच के अंदर। अब दूसरी हमारी अप्रोच है ट्रेट अप्रोच। तो ट्रेट अप्रोच के अंदर ये तीन मेन हमें थ्योरीज पढ़नी है। सबसे पहली थ्योरी थी ऑलपर्ट की ट्रेट थ्योरी। इसके अंदर हमें तीन तरह के ट्रेट्स बताए गए थे। एक होते हैं हमारे कार्डिनल ट्रेट जो हमारी लाइफ में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रखते हैं, उसके बाद सेंट्रल ट्रेट जो थोड़ी कम इंपॉर्टेंस रखते हैं, और सेकेंडरी ट्रेट्स हमारी सिर्फ प्रेफरेंसेज होती हैं कि मुझे ये अच्छा लगता है या ये अच्छा नहीं लगता। उसके बाद कैटल की पर्सनैलिटी फैक्टर्स थ्योरी, इसमें हमें सोर्स और सरफेस ट्रेट्स के बारे में बताया गया था। सोर्स ट्रेट्स हमारे कुछ मेन ट्रेट्स होते हैं और जब वो ट्रेट्स आपस में इंटरेक्ट करते हैं तब हमारे सरफेस ट्रेट्स निकल के आते हैं जो कि हमें विजिबल होते हैं, जो दिखते हैं सामने। उसके बाद आइसिंक ने अपनी थ्योरी में हमें तीन मेन डायमेंशंस बताई थी पर्सनैलिटी की, मतलब या तो हम न्यूरोटिक हो सकते हैं या हम इमोशनली स्टेबल हो सकते हैं, या हम एक्स्ट्रावर्ट हो सकते हैं या हम इंट्रोवर्ट हो सकते हैं, या हम साइकोटिक हो सकते हैं या फिर हम सोशिएबल हो सकते हैं। ये तीन थ्योरीज थी हमारी ट्रेट अप्रोच के अंदर। उसके बाद हमने समझनी है साइकोडायनेमिक अप्रोच। साइकोडायनेमिक अप्रोच हमें सिगमंड फ्रॉइड ने दी थी और इस अप्रोच के अंदर हमने ये चार मेन चीजें याद रखनी है। सबसे पहले उन्होंने हमें डिवीजन ऑफ माइंड के बारे में बताया था कि हमारा माइंड तीन तरह के डिवीजन में डिवाइड होता है। सबसे पहले हमारा अनकॉन्शियस माइंड, फिर हमारा सबकॉन्शियस माइंड एंड then हमारा एक कॉन्शियस माइंड होता है। डिवीजन ऑफ पर्सनैलिटी के अंदर इड, ईगो और सुपर ईगो वाला कॉन्सेप्ट आएगा कि हमारी इड हमारा प्लेजर प्रिंसिपल, ईगो हमारा रियलिटी प्रिंसिपल और सुपर ईगो हमारे मॉरल प्रिंसिपल्स पर काम करती है। उसके बाद हमने डिफेंस मैकेनिज्म समझा था। डिफेंस मैकेनिज्म हमारी बॉडी करती है अपने आप ही खुद की सेफ्टी के लिए। जब हम डिस्टॉर्ट करने लग जाएं रियलिटी को वो होते हैं हमारे सारे डिफेंस मैकेनिज्म। ये सारे डिफेंस मैकेनिज्म्स हैं जो कि आपको अपनी स्किन के ऊपर दिख रहे हैं, repression, denial, reaction formation, rationalisation and projection. उसके बाद सिगमंड फ्रॉइड ने हमें दी थी साइकोसेक्सुअल थ्योरी। साइकोसेक्सुअल थ्योरी के अंदर उन्होंने बताया कि कैसे हमारी साइकोसेक्सुअल डेवलपमेंट होती है। सबसे पहले हमारी ओरल स्टेज होती है, फिर एनल स्टेज होती है, फिर phallic stage, then latency and then finally genital stage. अब हमने समझनी है कुछ पोस्ट फ्रूडियन अप्रोचेज। फ्रूड के साथ कुछ लोगों ने काम किया था, फिर उन्होंने अलग से अपनी अप्रोचेज दी थी। तो सबसे पहले थे उनमें से कार्ल जंग। कार्ल जंग ने हमें थ्योरी बताई थी एम्स और एस्पिरेशंस की। उन्होंने हमें बोला था कि हमारे एम्स और एस्पिरेशंस भी हमारी पर्सनैलिटी को ड्राइव करते हैं, हमारी पर्सनैलिटी को बनने में हेल्प करते हैं। उन्होंने कलेक्टिव अनकॉन्शियस की बात करी थी और आर्कीटाइप्स की बात करी थी। उसके बाद कैरन हॉर्नी की थ्योरी थी, जिन्होंने हमें ऑप्टिमिज्म के बारे में बताया था, इक्वालिटी के बारे में बताया था, और इन्होंने हमें बताया था कि वुमेन ज़्यादा अफेक्ट होती हैं नेचर और नर्चर से देन मैन। इन्होंने हमें बताया कि कैसे हमारे डिस्टर्ब्ड इंटरपर्सनल रिलेशनशिप्स हमारी पर्सनैलिटी को बनने में हेल्प करते हैं। इन्होंने हमें बेसिक एंग्जाइटी के बारे में भी बताया था। देन एल्फ्रेड एडलर ने लाइफस्टाइल और सोशल इंटरेस्ट की थ्योरी दी। इसमें इन्होंने बात करी थी गोल डायरेक्टेड बिहेवियर की, कि हर इंडिविजुअल का बिहेवियर गोल डायरेक्टेड होता है और कैसे हमारे गोल्स हमारी पर्सनैलिटी को बनने में हेल्प करते हैं, ये बात हमें एल्फ्रेड एडलर ने बताई थी। इन्होंने इंडिविजुअल psychology की भी बात करी थी और इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स के बारे में भी हमें बताया था। उसके बाद एरिक फॉर्म, एरिक फॉर्म ने अपनी एक थ्योरी दी थी जिनको उन्होंने नाम दिया द ह्यूमन कंसर्न्स। इसके अंदर उन्होंने हमें बताया था कि एक ह्यूमन हमेशा एक सोशल बीइंग होता है। हम एक ह्यूमन बीइंग के साथ साथ सोशल बीइंग्स भी हैं। हमारी पर्सनैलिटी हमेशा ही लोगों के साथ इंटरेक्ट करके ही डेवलप होती है। उसके बाद एरिक एरिक्सन ने हमें बताई थी search for identity. Search for identity theory में उन्होंने हमें आइडेंटिटी क्राइसिस के बारे में बताया था और ये बताया था कि पर्सनैलिटी के बनना, हमारी डेवलपमेंट, ये एक लाइफ लॉन्ग प्रोसेस है। हम हमेशा ही अपनी आइडेंटिटी के बारे में सर्च करते ही रहते हैं और उसी से हमारी पर्सनैलिटी बनती है। अगर हमें वो अपनी आइडेंटिटी मिल जाती है, हम उसे डिसाइड कर लेते हैं, तो हमारी पर्सनैलिटी अच्छे से फॉर्म हो जाती है। अगर ये नहीं होता तो हमें आइडेंटिटी क्राइसिस को फेस करना पड़ेगा। तो ये पांच थ्योरीज थी पोस्ट फ्रूडियन अप्रोच के अंदर। उसके बाद हमने ये तीन अप्रोचेज और समझनी है पर्सनैलिटी की। तो सबसे पहले बिहेवियरल अप्रोच क्या मानती है पर्सनैलिटी के बारे में। बिहेवियरल अप्रोच का इतना सा मानना है कि बिहेवियर, हमारी पर्सनैलिटी सिर्फ वही है जो हमें दिखता है, जिसे हम ऑब्जर्व कर सकते हैं, यानी कि हमारे रिस्पॉन्सेज। जिस भी तरह से हम अपने एक्सटर्नल एनवायरनमेंट को रिस्पॉन्ड करते हैं, हम किसी भी स्टिमुलाई को रिस्पॉन्ड करते हैं, वही हमारी पर्सनैलिटी है। ये कोर बिलीफ था बिहेवियरल अप्रोच का। उसके बाद कल्चरल अप्रोच। कल्चरल अप्रोच का ये मानना है कि जो भी हमारी इकोलॉजी की, जो भी हमारे एनवायरनमेंट की, जो भी हमारे कल्चर के डिमांड्स होती हैं, उसके हिसाब से हम अपने बिहेवियर को, अपनी आइडियोलॉजी को, अपनी सोच को बदल लेते हैं, मोल्ड कर लेते हैं और वैसी ही हमारी पर्सनैलिटी बन जाती है। ये कोर बिलीफ है कल्चरल अप्रोच का। उसके बाद ह्यूमनिस्टिक अप्रोच। ह्यूमनिस्टिक अप्रोच ये मानती है कि हम हमेशा ही एक फुली फंक्शनिंग पर्सन बनना चाहते हैं। हम हमेशा ही सेल्फ एक्चुअलाइजेशन को अचीव करना चाहते हैं और यही सेल्फ एक्चुअलाइजेशन हमारी पर्सनैलिटी के लिए एक ड्राइविंग फोर्स बनता है। हमारी पर्सनैलिटी इसी तरह से डेवलप होती है कि हम सेल्फ एक्चुअलाइज्ड बन सकें। ये कोर बिलीव था ह्यूमनिस्टिक अप्रोच का। उसके बाद हमें एक लास्ट टॉपिक समझना है जो कि है assessment of personality. Assessment of personality में बेसिकली हम बात करने वाले हैं कि किस तरह से हम पर्सनैलिटी को एक्सेस कर सकते हैं, जान सकते हैं। तो ये चार मेजर्स हैं जिनके थ्रू हम पर्सनैलिटी को जान सकते हैं। सबसे पहले हम किसी के ऊपर साइकोमेट्रिक टेस्ट कर सकते हैं। साइकोमेट्रिक टेस्ट में वो सारे टेस्ट आते हैं इसके अंदर कोई भी मैट्रिक होती है। मैट्रिक मतलब कोई भी सिम्बल्स का यूज होता है जिन भी टेस्ट के अंदर, वो सारे टेस्ट साइकोमेट्रिक टेस्ट की कैटेगरी में आते हैं। उसके बाद self report measures. Self report में वो सारे टेस्ट आते हैं जिसमें हम खुद के बारे में इंफॉर्मेशन देते हैं, जैसे हमारा एमपीआई, कोई भी पर्सनैलिटी इन्वेंट्री, जिसमें हम खुद के बारे में बताते हैं कि मेरी पर्सनैलिटी ऐसी है, मैं इस, इस सिचुएशन में ये करता है, एटसेट्रा एटसेट्रा। ये सब चीज़ें आती हैं हमारी सेल्फ रिपोर्ट के अंदर। उसके बाद प्रोजेक्टिव टेक्निक्स। प्रोजेक्टिव टेक्निक्स के अंदर वो सारे टेस्ट इंक्लूड होते हैं जिसमें हमें कोई ना कोई फिगर दिखाई जाती है, कोई पिक्चर कुछ हमें शो करी जाती है, उसके बाद हमसे पूछा जाता है कि इससे आपको क्या दिख रहा है। इसका एग्जाम्पल है रोशाक इंक ब्लॉक टेस्ट। या फिर मैं यहाँ पर कुछ भी ड्रॉ करूँ और मैं आपसे पूछूं कि इससे आपको क्या समझ आ रहा है, तो ये एग्जाम्पल है प्रोजेक्टिव टेक्निक्स का। उसके बाद एक लास्ट तरीका होता है बिहेवियरल एनालिसिस। हम किसी के बिहेवियर को एनालाइज करके भी उसकी पर्सनैलिटी का पता कर सकते हैं, जैसे कि इंटरव्यू लेके किसी का, किसी को ऑब्जर्व करके, या फिर बिहेवियरल रेटिंग्स करके, या नॉमिनेशन करवा के। नॉमिनेशन मतलब अगर मैं आपको कहूँ कि आपको अपनी क्लास में लीडर चूज करना है तो आप किसको नॉमिनेट करोगे, उससे भी हमें उस पर्सन की पर्सनैलिटी का पता चलेगा। अगर मैं बिहेवियरल रेटिंग कहूँ कि आप फ्रेंडशिप में अपने इस फ्रेंड को कितना रेट करोगे वन टू टेन के बीच में, ये भी एक बिहेवियरल एनालिसिस है। उसके बाद एक सिचुएशनल टेस्ट मैं आपको दे सकता हूँ कि अगर मैं आपको ऐसी सिचुएशन दूँ तो आप इसमें क्या एक्ट करोगे, उससे भी मेरे को आपकी पर्सनैलिटी पता चल सकती है। तो ये सब चीज़ें आती हैं बिहेवियरल एनालिसिस के अंदर। तो ये चार तरह से हम अपनी पर्सनैलिटी को एक्सेस कर सकते हैं और ये लास्ट टॉपिक था हमारा इस चैप्टर का। आई होप आपको ये चैप्टर समझ आया होगा और आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी होगी।
ओके, तो देन आपका लास्ट चैप्टर है Meeting Life Challenges. इसके अंदर बहुत बेसिक सी चीज़ें आपको बताई जाती हैं। आपके लाइफ के जो मेजर चैलेंजेस हैं उनमें से एक सबसे बड़ा चैलेंज होता है स्ट्रेस, राइट? स्ट्रेस हमारी सबकी ज़िंदगी का एक बहुत बड़ा चैलेंज है। तो स्ट्रेस क्या होता है, स्ट्रेस से हमने कैसे डील करना है, ये सब चीज़ें हमें इस चैप्टर के अंदर बताई जाती हैं। सबसे पहले स्ट्रेस का मतलब हम समझते हैं, व्हाट एग्जैक्टली इज स्ट्रेस। तो stress is a pattern of responses that an organism makes to stimulus event that disturbs the equilibrium and exceeds the person's ability to cope. इसका क्या मतलब बना कि स्ट्रेस एक्चुअली में आपका एक पैटर्न ऑफ रिस्पॉन्स होता है, एक ऐसा पैटर्न ऑफ रिस्पॉन्स जो आपकी बॉडी करती है किसी भी ऐसे इवेंट के लिए जो आपके इक्विलिब्रियम को हिला दे, यानी कि आपके बैलेंस को हिला दे।
यानी कि यूपीएससी अगर किसी का क्लियर नहीं हो पाया, कोई बच्चा बहुत देर से तैयारी कर रहा था, क्लियर नहीं हो पाया, वो फेल हो जाता है, तो अब वहां पर उसकी बॉडी स्ट्रेस रिस्पॉन्स जनरेट कर देगी। तो वो पैटर्न ऑफ रिस्पॉन्सेज जो सब कुछ अब वो इंसान करेगा, फिजिकल, इमोशनल, हर लेवल पर, वो कहलाएगा स्ट्रेस। देन स्ट्रेस, दूसरा इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है कि स्ट्रेस कौन कौन से इवेंट्स हमें होता है, उन्हें हम बोलते हैं स्ट्रेसर्स। तो स्ट्रेस हमें जिन जिन कारणों से हो सकता है, जैसे कि अभी हमने एग्जाम्पल लिया यूपीएससी क्रैक ना हो पाना, वो आपका स्ट्रेसर हो गया। ब्रेकअप हो जाता है किसी रिलेशन का, उसकी वजह से स्ट्रेस हो गया, तो वो ब्रेकअप होना आपका स्ट्रेसर हो गया, सिंपल। तो स्ट्रेस क्या है? आपकी पैटर्न ऑफ रिस्पॉन्सेज जो आपकी बॉडी करती है किसी भी इवेंट के लिए, जो आपके इक्विलिब्रियम को यानी कि आपके बैलेंस को हिला देता है। और स्ट्रेसर वो सारे इवेंट्स होते हैं जो आपको स्ट्रेस देते हैं। और ये जस्ट एक टेक्निकल टर्म दी जाती है स्ट्रेन, यानी कि जो एक्सटर्नल स्ट्रेसर्स की वजह से आपको दिक्कतें फील होती है वो सब स्ट्रेन होता है। बीमारी हो गई, बीमारी की वजह से जब आपको स्ट्रेस होता है तो हम उसे बोलते हैं स्ट्रेन, कि we are in strain, that's all. तो ये तीन चीजें हमें समझ आ गई। अब उसके बाद दो टाइप के स्ट्रेस हमें इस चैप्टर में बताए जाते हैं, यू स्ट्रेस और डी स्ट्रेस। यू स्ट्रेस एक ऐसा लेवल ऑफ स्ट्रेस होता है, मिनिमम लेवल ऑफ स्ट्रेस, जो हमारे लिए अच्छा है। हम सभी के माइंड में एक ऐसा मिनिमम लेवल ऑफ स्ट्रेस होता है और ये हमारे लिए अच्छा भी होता है, हमें ट्रैक पर रखता है। जैसे कि अभी cbse बोल दे कि भैया आपके एग्जाम नहीं हो रहे तो आप पढ़ोगे भी नहीं, तो इसीलिए मिनिमम लेवल ऑफ स्ट्रेस, जो थोड़ा सा स्ट्रेस होता है वो हमारे लिए अच्छा होता है, वो हमें कोई काम करने लायक बनाता है, हम उसी की वजह से कोई काम कर पाते हैं। उसके बाद डी स्ट्रेस। अब डी स्ट्रेस क्या होता है? डी स्ट्रेस आपका ऐसा स्ट्रेस होता है जो आपके लिए बुरा है, जो अच्छा नहीं होता है। हर यू स्ट्रेस में पोटेंशियल होता है कि वो डी स्ट्रेस में कन्वर्ट हो जाए। तो यू स्ट्रेस आपके लिए अच्छा स्ट्रेस, अच्छा स्ट्रेस, पॉजिटिव स्ट्रेस, और यू और डी स्ट्रेस आपका नेगेटिव स्ट्रेस जो आपके लिए अच्छा नहीं होता है। देन उसके बाद हमने सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक इस पूरे चैप्टर में चार ही मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है। सबसे पहला इंपॉर्टेंट टॉपिक यही आपके सामने आता है, वो है cognitive theory of stress. Cognitive theory of stress के अंदर लेजरस ने हमें बताया कि हम दो तरीके से अप्रेजल करते हैं स्ट्रेसफुल सिचुएशन का। मतलब जब भी हमें स्ट्रेस एक्सपीरियंस हम करते हैं तो ये दो तरीके के अप्रेजल होते हैं। नाउ अप्रेजल का मतलब क्या होता है? अप्रेजल मीन्स इंटरप्रिटेशन या फिर एनालिसिस, कि आप बेसिकली चीजों को समझने की कोशिश कर रहे हैं। अब ये दो तरीके से आप कर सकते हैं। सबसे पहला होता है प्राइमरी अप्रेजल। प्राइमरी अप्रेजल के अंदर आप स्ट्रेसफुल सिचुएशन का अप्रेजल करते हैं, सिचुएशनल अप्रेजल होता है प्राइमरी अप्रेजल के अंदर। आप असेसमेंट कर रहे हैं सिचुएशन का कि जो भी बदलाव हुआ है आपके एनवायरनमेंट में वो आपके लिए पॉजिटिव है, नेगेटिव है या फिर न्यूट्रल है। अब अगर न्यू, न्यूट्रल होगा या फिर पॉजिटिव होगा तो, तो दिक्कत की बात ही नहीं है, तो वो स्ट्रेस आपको दे ही नहीं सकता है। बट अगर वो नेगेटिव है तो ही वो आपको स्ट्रेस दे सकेगा। अब वो नेगेटिव इन तीन कंडीशंस में हो सकता है, एक तो हार्म, एक थ्रेट और एक चैलेंज। कोई चीज जो आपको ऑलरेडी नुकसान आपका कर चुकी है, दैट इज योर हार्म।
कोई चीज़ जो आपका फ्यूचर में नुकसान कर सकती है, दैट इज थ्रेट। और कोई चीज़ जो आपके लिए एक चैलेंजिंग सिचुएशन है जिसको पार करना मुश्किल है और आपको चैलेंज, चैलेंज, चैलेंजिंग सिचुएशन आपको वो लग रही है, दैट इज चैलेंज। जैसे आपके स्कूल एग्जाम जो हो रहे हैं वो आपके लिए एक चैलेंजिंग सिचुएशन है। तो ये तीनों चीज़ें आप नेगेटिव कंसीडर करते हैं और इन तीनों ही सर्कमस्टांसेस में आपको स्ट्रेस होने के चांस रहते हैं। अब जब कोई चीज़ नेगेटिव हो गई, नेगेटिव होने के बाद हम सेकेंडरी अप्रेजल पर आते हैं। अब हम खुद को चेक करते हैं कि भैया इवेंट तो नेगेटिव हो गया है, अब हमारे पास कौन सी रिसोर्सेज हैं उससे डील करने के लिए। तो सेकेंडरी अप्रेजल के अंदर अब आप खुद को चेक करते हैं कि what all resources do you have, what all coping abilities do you have to fight with this stress. Then ये थी बेसिकली मेन आपकी theory, cognitive cognitive theory of stress, जो लेजरस ने दी। अब इसी के साथ लेजरस ने हमें यह भी बताया कि सारे अप्रेजल सब्जेक्टिव होते हैं। सब्जेक्टिव होने का क्या मतलब है? सब्जेक्टिव होने का ये मतलब होता है कि सारे अप्रेजल्स को आप अपने हिसाब से ही करते हैं। किसी के लिए कोई सिचुएशन पॉजिटिव हो सकती है, किसी के लिए वही सिचुएशन नेगेटिव हो सकती है। अब आप घर बैठकर पकौड़े खा रहे हैं बारिश के टाइम पर, तो आपके लिए बारिश अच्छी हो गई, पॉजिटिव तरीके से आपने उसको देखा, वो चेंजिंग एनवायरनमेंट आपके लिए पॉजिटिव हो गया, आपको स्ट्रेस नहीं दिया। बट एक फार्मर जिसकी फसल खराब हो गई ज़्यादा बारिश की वजह से, तो उसके लिए वो सिचुएशन नेगेटिव हो गई। तो इसका मतलब है कि सब अप्रेजल सारे सब्जेक्टिव होते हैं। देन उसके बाद हम दूसरी, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक हमने समझा था, जनरल मॉडल ऑफ स्ट्रेस। इसके अंदर ये सारी इंपॉर्टेंट टर्म्स थी जो स्ट्रेस के बारे में हमें याद रखनी होती हैं। रिसोर्सेज क्या क्या है स्ट्रेस से बचने के लिए? आपकी फिजिकल रिसोर्स कुछ होती हैं, आपके सामने लिखा है पर्सनल रिसोर्स, सोशल रिसोर्स, आपकी खुद की रिसोर्सेज जैसे कि फिजियोलॉजी आपकी कैसी है, psychology कैसी है, कल्चर कैसा था। स्ट्रेसर कितने तरीके के हो सकते हैं, एनवायरमेंटल हो सकते हैं, कुछ साइकोलॉजिकल, कुछ सोशल। कितनी डायमेंशन होती है उनकी जो फर्क डालती है स्ट्रेस के लेवल पर, कितनी इंटेंसिटी का स्ट्रेसर था, ड्यूरेशन कितनी थी उसकी, कॉम्प्लेक्स था या सिंपल था, प्रिडिक्टेबल था या नहीं था। और देन स्ट्रेस अप्रेजल होता है, देन उसके बाद फाइनली ये सब इफेक्ट आपको झेलने पड़ते हैं। फिजियोलॉजिकल रिस्पॉन्सेज आपकी बॉडी कुछ दिखाती है, जैसे पसीने आने लग जाना, हार्ट रेट आपका तेज हो जाना, कुछ बिहेवियरल आपके रिस्पॉन्स होते हैं, कुछ इमोशनल लेवल पर चेंज आते हैं, कुछ दिमाग के लेवल पर, कॉग्निटिव लेवल पर बदलाव आते हैं। देन उसके बाद हमने टाइप ऑफ स्ट्रेस समझी थी कि कितनी तरीके की स्ट्रेस हो सकती है। तो physical stress and environmental stress की एक कैटेगरी है, ये पहला टाइप होता है। फिजिकल मतलब कि सारी चीज़ें, कोई बीमारी हो गई, कोई एक्सीडेंट हो गया, और एनवायरनमेंट के अंदर तो ऑब्वियसली आपको पता है सारा natural disaster, air pollution, noise pollution वगैरह जो भी एनवायरनमेंट से संबंधित चीज़ें हैं सारी इसके अंदर आ जाती हैं। फिर साइकोलॉजिकल स्ट्रेस दूसरी कैटेगरी टाइप ऑफ स्ट्रेस के अंदर। अब साइकोलॉजिकल स्ट्रेस के अंदर चार तरीके के सब टाइप हैं। साइकोलॉजिकल मतलब आपके पर्सनल स्ट्रेसेस, जैसे कि फ्रस्ट्रेशन की वजह से होने वाला स्ट्रेस, कंफ्लिक्ट की वजह से होने वाला स्ट्रेस, आपके इंटरनल प्रेशर्स की वजह से होने वाला स्ट्रेस, आपके सोशल प्रेशर की वजह से होने वाला स्ट्रेस। और then social stress, third category. Social stress में डायरेक्ट इंटरेक्शन होता है सोसाइटी से, तब स्ट्रेस होता है। पड़ोसी से लड़ाई हो गई, this is the example of social stress. Then sources of stress, मतलब कि अब कितने तरीके के सोर्स होते हैं, मेजर कहाँ कहाँ से स्ट्रेस आपको आ सकता है, हो सकता है। कुछ आपके लाइफ इवेंट हो सकते हैं। लाइफ इवेंट मतलब अब तक पूरी जिंदगी में जितने भी चेंजेस आपके हुए हैं वो सब लाइफ इवेंट के अंदर आते हैं। देन हसल्स, हसल्स मतलब आपकी डे टू डे दिक्कतें, डे टू डे लाइफ में जो आपकी दिक्कतें आती हैं उसकी वजह से भी कई बार स्ट्रेस होता है। और देन ट्रॉमेटिक इवेंट, यानी कि कुछ बड़े ट्रॉमेटिक इवेंट्स जो आपने फेस करे हैं, एक्सट्रीम इवेंट्स होते हैं ये, वो सब ट्रॉमेटिक इवेंट के अंदर आते हैं। उसके बाद effects of stress on psychological functioning, यानी कि आपकी साइकोलॉजिकल फंक्शनिंग पर स्ट्रेस किस किस तरीके से इफेक्ट डाल सकती है। तो इमोशनल इफेक्ट कुछ हो सकते हैं इसके, कुछ फिजियोलॉजिकल इफेक्ट हो सकते हैं, कुछ कॉग्निटिव और कुछ बिहेवियरल। इमोशनल इफेक्ट मतलब क्या, इसको आप अपने हिसाब से आप समझ सकते हैं। जब आपको स्ट्रेस होती है तो इमोशंस में फर्क आता है, राइट? मूड स्विंग्स होते हैं, कॉन्फिडेंस डिक्रीज हो जाता है, थोड़ा उदास सा हम रहने लग जाते हैं, ये सब चीज़ें हमारे इमोशनल इफेक्ट है। फिजियोलॉजिकल इफेक्ट, जैसे मैंने बताया बॉडीली कि हार्ट रेट इंक्रीज हो जाना, आपकी पसीने ज़्यादा आने लग जाना, बीपी बढ़ जाना, कम हो जाना, ये सब चीज़ें फिजियोलॉजिकल। कॉग्निटिव यानी कि मेंटल लेवल पर क्या हो सकता है, मेंटल ओवरलोड, पुअर कंसंट्रेशन, एक जगह पर अटेंशन ज़्यादा देर ना दे पाना, ये सब चीज़ें cognitive efforts, effects. Then behavioural effects क्या होते हैं, यानी कि अब बिहेवियरल लेवल पर, एक्शन लेवल पर भी, देन बिहेवियरल इफेक्ट्स क्या होते हैं। बिहेवियरल इफेक्ट्स मतलब कि अब एक्शन लेवल पर कोई चीज आप कर रहे हैं, जैसे कि कई लोग जानबूझकर अल्कोहल कंजम्पशन करने लग जाते हैं या फिर ईटिंग लेस न्यूट्रिशियस फूड, ये सब बिहेवियरल इफेक्ट्स हो सकते हैं स्ट्रेस के। बेसिकली खुद को हार्म करने वाला ये बिहेवियर होता है। उसके बाद स्ट्रेस एंड हेल्थ, तो ये टॉपिक बहुत ही थियोरेटिकल टॉपिक आपका, बेसिकली सारी इंफॉर्मेशनल चीज़ें आपको यहाँ पर बताई जाती हैं जो आपने याद करनी होती हैं। तो यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट एक फैक्ट आपको बताया जाता है कि स्ट्रेस की वजह से 50 से 70% तक इलनेस हमें होती है, मेंटल भी प्लस फिजिकल इलनेस भी इसी में आती है। फिजिकल इलनेस भी और मेंटल इलनेस भी 50 टू 70% उनका कॉज स्ट्रेस ही होता है। और देन हमें बर्नआउट की डिफाइन यहाँ बताई जाती है। बर्नआउट बहुत इंपॉर्टेंट शब्द है। बर्नआउट क्या होती है? एक ऐसी सिचुएशन जब हम फिजिकली, इमोशनली और साइकोलॉजिकली तीनों तरीके से बिल्कुल एग्जॉस्ट हो चुके हैं, टायर्ड हो चुके हैं, थक चुके हैं। देन फाइनली लाइफस्टाइल का छोटा सा कॉन्सेप्ट होता है कि स्ट्रेस आपके लाइफस्टाइल को भी अफेक्ट कर सकती है, जहां स्ट्रेस होगी वहां अनहेल्दी लाइफस्टाइल होगा। और पैथोजन क्या होते हैं? पैथोजन वो सारे एजेंट्स होते हैं जो आपको इल करने की क्षमता रखते हैं। जैसे कोविड एक बीमारी है, वो आपको बीमार कर सकती है, तो वो वायरस आपको बीमार करने की क्षमता रखता है, तो वो हो गया पैथोजन।
अब उसके बाद ये दूसरा मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो मैंने आपको कहा था कि इस पूरे चैप्टर में चार ही हैं, तो दूसरा इंपॉर्टेंट टॉपिक पहला कौन सा था? Cognitive theory of stress by Lazarus, primary और सेकेंडरी अप्रेजल। दूसरा है G A S, general adaptation syndrome. ये हमें दिया था हैंस सेले ने, और इन्होंने हमें बताया कि भैया जब आपको स्ट्रेस होती है तो इंसान तो सारे एक तरीके से करते ही करते हैं रिस्पॉन्स, जानवर भी एक ही तरीके से रिस्पॉन्स करते हैं। तो लेजरस ने बताया था कि हम अलग-अलग करते हैं रिस्पॉन्स स्ट्रेस के लिए, कोई सिचुएशन किसी के लिए पॉजिटिव हो सकती है, किसी के लिए नेगेटिव, बट इसने बता दिया कि भैया जब भी किसी को स्ट्रेस होता है तो हमारा रिस्पॉन्स बिल्कुल सेम तरीके से ही जाता है। सबसे पहले हम सभी लोग आते हैं अलार्म रिएक्शन की स्टेज में, जिसके अंदर हमारा एड्रेनल पिट्यूटरी कॉर्टेक्स सिस्टम, कोई सिस्टम होता है हमारी बॉडी के अंदर जिसका नाम होता है एड्रेनल पिट्यूटरी कॉर्टेक्स सिस्टम, वो एक्टिवेट हो जाता है। इसके एक्टिवेट होने की वजह से हम फाइट या फिर फ्लाइट मोड में आ जाते हैं। तो अलार्म रिएक्शन के अंदर हम अलर्ट हो जाते हैं कि दिक्कत आ गई है। देन हम रेजिस्टेंस में आते हैं। रेजिस्टेंस का मतलब अब हम स्ट्रेस से कोप करने की कोशिश करते हैं, उसे रोकने की कोशिश करते हैं, लड़ने की कोशिश करते हैं। इस समय पर हमारा माइंड हमारी बॉडी को एक सिग्नल भेजता है कि भैया अब आप वार की सिचुएशन में हैं, तो जो भी रिसोर्सेज आपके पास मौजूद है उसको ध्यान से इस्तेमाल करना है। देन एग्जॉशन की स्टेज में हम आते हैं। तीसरी स्टेज होती है एग्जॉशन की। अब बहुत लड़ लिया स्ट्रेस से, बहुत रोकने की कोशिश कर ली, तो अब एक सिचुएशन, एक टाइम ऐसा आता है कि अब हम उससे कोप नहीं कर पाते हैं। That is the time of exhaustion. आप पूरी तरीके से एग्जॉस्ट हो जाते हैं और टायर्ड हो जाते हैं, और यही एग्जॉशन लीड करता है बर्नआउट को। और इनकी थ्योरी को क्रिटिसाइज भी इसलिए किया गया था क्योंकि ये असल में थे भी बायोलॉजिस्ट, तो उन्होंने साइकोलॉजिकल फैक्टर पर ज़्यादा इंपॉर्टेंस नहीं दी थी। एड्रेनल कॉर्टेक्स सिस्टम आपका या फिर आपकी बॉडी की रिसोर्सेज के बारे में बात करना, ये सब कहीं ना कहीं फिजियोलॉजी की बातें कर रही हैं, psychology का रोल इन्होंने मिस कर दिया और स्ट्रेस को यूनिवर्सल बता दिया कि एक ही तरीके से सारे जने रिएक्ट करते हैं इससे, तो इसीलिए इन्हें क्रिटिसाइज भी किया गया था। देन तीसरा मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक अब आपका आता है साइको न्यूरोइम्यूनोलॉजी, जिसको आप कह सकते हैं your mind and immune system also. तो हमारा स्ट्रेस कैसे हमारे इम्यून सिस्टम को भी सीधा डैमेज कर सकती है, ये इस टॉपिक के अंदर हमें बताया जाता है। अब जब आपको स्ट्रेस होती है तो क्या होता है, हालांकि ये सारी चीजें समझना जरूरी है। जो आपका इम्यून सिस्टम, इम्यून सिस्टम के अंदर एक बहुत इंपॉर्टेंट एलिमेंट होता है आपके वाइट ब्लड सेल्स, जिनका टेक्निकल नाम होता है ल्यूकोसाइट्स। इनके मेजर ये दो काम हैं जो यहाँ पर लिखे हैं, आप पढ़ सकते हैं। इन दोनों कामों को ये तीन चीजें मिलकर पूरा करवाती हैं। बी सेल का सिर्फ एक ही काम होता है कि वो एंटीबॉडीज को प्रोड्यूस करवाते हैं। अब जो पहले वाला काम है, ये काम कि फॉरेन बॉडीज को डिस्ट्रॉय करना, इन बाकी दो लोगों में बटा होता है, टी सेल में और नेचुरल किलर में। टी सेल सारे इन्वेडर से फाइट करता है और इसकी फाइट करने में टी हेल्पर सेल इसकी हेल्प करता है, और नेचुरल किलर सेल उन सभी इन्वेडर्स में से कुछ स्पेसिफिक जनों से लड़ता है, जैसे कि वायरसेस और ट्यूमर्स। जो भी बाहर से आपकी बॉडी के अंदर वायरस या फिर ट्यूमर्स आएंगे, उससे कौन लड़ेगा? नेचुरल किलर सेल। और इनकी लड़ने की क्षमता को नाम दिया जाता है साइटोटॉक्सिसिटी।
यानी कि अगर नेचुरल किलर सेल के अंदर साइटोटॉक्सिसिटी नहीं होगी तो वो लड़ ही नहीं पाएंगे वायरस और ट्यूमर से। और इसी साइटोटॉक्सिसिटी, इस केमिकल को अटैक करता है स्ट्रेस। तो इस तरीके से स्ट्रेस आपके इम्यून सिस्टम को डायरेक्टली वीक कर सकता है, क्योंकि जहां स्ट्रेस बढ़ी वहीं नेचुरल किलर सेल के साइटोटॉक्सिसिटी की मात्रा कम हो जाएगी। इसकी मात्रा कम हो जाएगी तो natural killer cell viruses tumour से लड़ नहीं पाएंगे। इससे लड़ नहीं पाएंगे तो अल्टीमेटली आपकी बॉडी को आपका इम्यून सिस्टम प्रोटेक्ट नहीं कर पाएगा। That's all. अब इसके बाद फोर्थ मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक ये आपका सामने है कि कोपिंग विद स्ट्रेस। अब भैया स्ट्रेस क्या होती है, स्ट्रेस से, अ, क्या-क्या हो सकता है, ये सब हमने पढ़ लिया। अब स्ट्रेस से डील कैसे करना है, तो एक डायनेमिक सिचुएशन स्पेसिफिक रिएक्शन जो हम स्ट्रेस के लिए करते हैं वो होता है कोपिंग, कि हम स्ट्रेस से लड़ने की कोशिश करते हैं, उसे कोप करने की कोशिश करते हैं। This is coping. Coping के, अ, तीन मेजर, अ, वेज होते हैं और ये तीन वेज हमें बताए एंडलर पार्कर ने और लेजरस फोकमैन ने हमें बताए दो तरीके। तो कोपिंग मतलब कि स्ट्रेस से कोप करने के, अ, कुछ तरीके होते हैं, जिनमें कि ये दो नाम आपने याद रखने हैं, एंडलर पार्कर और लेजरस फोकमैन, अल्टीमेटली चार नाम। एंडलर पार्कर ने ये तीन स्ट्रेटजीज दी कि भैया या तो आप टास्क ओरिएंटेड हो जाओ, जो भी चीज आपको दिक्कत दे रही है, अगर दिक्कत ये है कि एग्जाम के लिए पढ़ा नहीं है तो पढ़ लो, दिक्कत को अटैक कर दो, उसे खत्म कर दो। या फिर इमोशन ओरिएंटेड हो जाओ, अपने इमोशन को बदल लो, ये सोचो कि एग्जाम आपका क्या ही बिगाड़ लेगा, ये भी एक तरीका है, हालांकि करना नहीं चाहिए। या फिर अवॉइडेंस ओरिएंटेड, एग्जाम आ रहे हैं, आपने कहा कि भैया स्ट्रेस हो रहे हैं यार, क्या करें क्या करें, चलो मूवी देख लेते हैं, अवॉइड करते हैं, ध्यान बदल लेते हैं। This is avoidance oriented strategy. Then Lazarus Folkman ने कहा कि भैया दो ही तरीके हैं, आइदर बिकम प्रॉब्लम फोकस और इमोशनल फोकस, यानी कि आइदर चेंज द प्रॉब्लम और change your emotion for that particular problem, यही दो तरीके हैं। अब उसके बाद स्ट्रेस मैनेजमेंट की कुछ बेसिक टेक्निक आपको बताई जाती हैं। रिलैक्सेशन टेक्निक कर लो, लंबी लंबी सांसें लो, ब्रीदिंग करो, एक्सरसाइज कर लो, विजुअलाइज कर लो अच्छी अच्छी चीज़ें, क्रिएटिव विजुअलाइजेशन कर लो, मेडिटेशन कर लो, ठीक हो जाओगे। इसके बाद टेक्निकल ये तीन चीज़ें आती हैं। कॉग्निटिव बिहेवियरल टेक्निक मतलब कि सीबीटी की सारी टेक्निक्स का इस्तेमाल करो, यानी कि कॉग्निशन लेवल पर, माइंड लेवल पर और साथ साथ बिहेवियरल लेवल पर काम करो। अपने इरेशनल थॉट्स को रैशनल थॉट्स में बदलो और उसके साथ बिहेवियरल लेवल पर भी एक्शन लेते रहो उसके बारे में। या फिर आप बायो फीडबैक दे सकते हो, यानी कि अपनी बायोलॉजी का फीडबैक खुद को देना, इससे भी आपकी स्ट्रेस कम हो जाएगी। और या फिर आप फाइनली एक्सरसाइज वगैरह ये सब चीज़ें कर सकते हो। तो ये सारी चीज़ें होती हैं हमारी स्ट्रेस मैनेजमेंट टेक्निक के अंदर। उसके बाद फाइनली आपका लास्ट टॉपिक आता है promoting positive health and wellbeing. उसके अंदर ये सारे पॉइंट्स आपको लाइफ स्किल्स के अंदर बताए जाते हैं कि लाइफ स्किल मतलब अडेप्टिव और पॉजिटिव बिहेवियर की आपकी स्किल्स होती हैं जो आपके अंदर होनी चाहिए जिंदगी, अच्छी जिंदगी जीने के लिए। जैसे कि असर्टिवनेस, यानी कि क्लियरली कॉन्फिडेंटली अपनी बात रखना, टाइम मैनेजमेंट आपको आना चाहिए, रैशनल आपकी थिंकिंग होनी चाहिए, अच्छे रिलेशन होने चाहिए, सेल्फ केयर आपको करनी चाहिए, बुरी आदतों को छोड़ना चाहिए, अच्छी डाइट फॉलो करनी चाहिए, एक्सरसाइज करनी चाहिए, अच्छा एटीट्यूड रखना चाहिए और अच्छा सोशल सपोर्ट आपका होना चाहिए। इसके अलावा जो लास्ट टॉपिक आपका आता है वो है स्ट्रेस रेजिस्टेंट या फिर स्ट्रेस रेजिलिएंट पर्सनैलिटी। इस पर्सनैलिटी को के बारे में एक रिसर्च हुई थी कि कई लोग ऐसे होते हैं जिनको स्ट्रेस तो होती है बट इफेक्ट उन पर कम होता है स्ट्रेस का। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि उस पर्सनैलिटी के लोगों के अंदर हार्डीनेस के ट्रेट्स होते हैं। हार्डीनेस एक ट्रेट है जो उनके अंदर होता है। हार्डीनेस जिनके भी अंदर अब होती है उनके अंदर ये तीन सीज पाए जाते हैं। एक तो वो हर चीज को कमिटेड होते हैं, हर चीज को करने के लिए अपने कंट्रोल में मानते हैं वो हर सिचुएशंस को, और हर चीज को चैलेंज की तरह देखते हैं, इसीलिए उनको स्ट्रेस कम होता है। तो ये था आपका चैप्टर नंबर 3। नाउ हमने आपके तीनों चैप्टर्स इस वीडियो में कंप्लीट कर लिए हैं। आई होप ये वीडियो आपके काम आएगी, और आज अगर आपने ये वीडियो को देखा है तो अब एक दिन एग्जाम से पहले भी इसे देख लेना ताकि सारी चीज़ें दोबारा से रिवाइज हो जाएं। And all the very best for your exam. Easy है एग्जाम, आप कर लोगे अगर NCERT पढ़ ली है, ये वीडियो देख ली है, आ, और अगर आपने बाकी वीडियोस देखी हैं प्लेलिस्ट, ये इलेवन ट्वेल्थ की सारी प्लेलिस्ट वैसे अवेलेबल है, सारे चैप्टर आपके हमने इस चैनल पर ऑलरेडी कंप्लीट कर दिए हैं। तो अगर आपने हमारी वीडियोस देखी हैं और उसके साथ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर ली है, NCERT पढ़ ली है, तो बस अब चिल करो यार, रिलैक्स करो, आराम से पेपर हो जाएगा। And all the very best. I will see you in the next video. Thank you so much for watching.